तो हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फाइनली जिनका scholarship नहीं आया है, UP scholarship 2022-23 के बारे में आपको इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि जिनका 10 मार्च को पैसा नहीं आया है, तुरंत ये काम करें, 100% आपका पैसा आएगा। तो किस लिए आपका पैसा नहीं आया है, कहीं बजट तो नहीं एंड हो चुका है, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊँगा। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। और अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम और Instagram से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ पर कोई भी अपडेट होती है तो सबसे पहले वहीं पर आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। तो आप हमारे टेलीग्राम और Instagram से ज़रूर जुड़े, तो वहाँ पर दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि जिन छात्रों का 10 मार्च को scholarship यानी कि नहीं आई है, उनको क्या करना है, आपको मैं बता दूं कि उन लोगों का पैसा यहां पर कब तक आएगा। और अगर आप लोग ये काम करते हैं तो जिनका भी पैसा नहीं आया है, आपको चलना है सीधा क्रोम ब्राउज़र पर, वहीं पर आपको बताता हूं वेबसाइट पर। तो दोस्तों यहाँ पर ब्राउज़र पर आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है UP scholarship. जैसे आप UP scholarship सर्च करेंगे, फर्स्ट वेबसाइट पर Click करेंगे, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर Click कर देना है, यहाँ पर थ्री डॉट पर, थ्री लाइन पर आपको Click करना है। ऊपर साइड में जो आपको मेनू का ऑप्शन मिलता है, उसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट यूज के ऑप्शन पर आपको Click कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले यहाँ पर Click करेंगे, उसके बाद कॉन्टैक्ट यूज के ऑप्शन पर Click करेंगे। इस पर Click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं अलग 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 यहाँ पर कैटेगरी की, यानी कि पिछड़ा वर्ग और यहाँ पर अन्य पिछड़ा वर्ग सभी के अधिकारियों के यहाँ पर नंबर दिए गए हैं। और नीचे यहाँ पर toll free number, helpline number भी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग का हेल्पलाइन नंबर है। तो आपको करना क्या है, आपका scholarship नहीं आया है, अगर आपका पेंडिंग दिखा रहा है या आपका रिजेक्ट दिखा रहा है, तो बस आपको जो लोगों का वेरीफाई हो चुका है, यानी कि जो लोग का वेरीफाई हो चुका है, जो लोग का पेंडिंग दिखा रहा है, वो लोग इन नंबर पर बात करके पूछ सकते हैं कि हाँ हमारा scholarship अभी क्यों नहीं आया है। तो वो बताएंगे कि कब तक आपका scholarship आएगा, आप में क्या गड़बड़ी है, क्या लेट है। और जिनका रिजेक्ट हो चुका है वो भी कॉल कर सकते हैं, लेकिन उनको ज़्यादा कुछ यहाँ पर फ़ायदा नहीं होगा। जो लोगों का यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है, जो लोगों का वेरीफाई हो चुका, वो लोग एक छोटा सा काम करते हैं, कर सकते हैं। यहाँ पर इन नंबर पर आप कॉल करके इनसे पूछ सकते हैं कि हमारा scholarship क्यों रुका पड़ा हुआ है, तो आपको वहाँ से मदद मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा बताया जाएगा और आपको जो बताया जाएगा वो करना होगा। उसके बाद आपकी scholarship 15 से 20 तारीख तक, मार्च तक आपके अकाउंट में हर हाल में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो वीडियो कैसा लगा comment बॉक्स में आपको comment करके जरूर बताना है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।